नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे जनवरी 2022 के एग्ज़ाम के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि जनवरी 2022 के एग्ज़ाम पिछला जो नोटिस IGNOU की तरफ से जारी किया गया था उसमें उस पोस्टपोन कर दिया गया था। तो आगे हम जानेंगे कि अब आगे कब एग्ज़ाम हो सकते हैं और साथ में जानेंगे कि क्या प्रमोशन के चांसेस स्टूडेंट के, खासकर सेकंड ईयर के स्टूडेंट के लिए हैं या फिर नहीं। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। वीडियो की शुरुआत से पहले आप इस इंपॉर्टेंट अपडेट को भी जरूर देखें। Unacademy आप सभी के लिए लेकर आया है रिपब्लिक डे का स्पेशल ऑफर, छः मंथ का free extension applicable on one year and above plus subscription, यानी कि आपका एक साल या एक साल से ज़्यादा का प्लस का सब्सक्रिप्शन लेते हैं आप Unacademy का मेरे कोड PC2021 का इस्तेमाल करके, तो आपको छः महीने का बिल्कुल फ्री एक्सटेंशन दिया जाएगा। ये जो ऑफर है वो 25 जनवरी, 26 जनवरी और 27 जनवरी 2022 के लिए वैलिड है, यानी कि 25 जनवरी 2022 से लेकर 27 जनवरी 2022 तक आपके लिए ये रिपब्लिक डे का स्पेशल ऑफर है, जहां पर एक साल या एक साल से ज़्यादा का Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन आप खरीदते हैं तो आपको छः महीने का एक्स्ट्रा फ्री एक्सटेंशन मिलेगा। मेरे कोड PC2021 का आप इस्तेमाल कीजिए, आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिलेगा। तो मेरे कोड PC2021, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलिए और PC2021 code का इस्तेमाल कीजिए, जो कि आपको यहाँ पर नज़र भी आ रहा है। PC2021 code का आप इस्तेमाल कीजिए और Unacademy का 25 जनवरी 2022, 26 जनवरी 2022 और 27 जनवरी 2022, इन तीन दिनों में रिपब्लिक डे स्पेशल ऑफर का इस्तेमाल कीजिए और प्लस सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। आपको 10% का जो डिस्काउंट है वो तो मिलेगा ही, उसके साथ एक साल या एक साल से ज़्यादा का सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन, तो रिपब्लिक डे स्पेशल ऑफर के जरिए आपको छः महीने का फ्री एक्सटेंशन एक्सटेंशन भी मिलेगा। तो वीडियो की सीधा शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जैसे कि आप जानते हैं कि जनवरी 2022 में जो 20 जनवरी से एग्ज़ाम थे उनको पोस्टपोन कर दिया गया कोविड की वजह से, कोविड की थर्ड वेव की वजह से, क्योंकि कोविड की थर्ड वेव आ रही थी, जिसकी वजह से सेकेंड वेव में जिस तरीके से काफ़ी बड़ी संख्या में केसेस आए थे और काफ़ी ज़्यादा जो कंडीशंस थी वो डिफ़िकल्ट हो गई थी, जिसकी वजह से एग्ज़ाम्स को पोस्टपोन कर दिया गया क्योंकि थर्ड वेव का आने के चांसेस थे। लेकिन अब आप जानते हैं कि आज 26 जनवरी 2022 है और केसेस जो है वो निश्चित तौर पर इंक्रीज़ हुए हैं, केसेस काफ़ी इंक्रीज़ हो चुके हैं, लेकिन कोविड की सेकेंड वेव के मुकाबले फिर भी हालात इस समय सही रहे और अब केसेस भी कम होना शुरू हो गए हैं। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि कमेंट कर रहे हैं कि क्या एग्ज़ाम फिर से हो सकते हैं, एग्ज़ाम क्या रीशेड्यूल हो सकते हैं।
उसके साथ साथ एक और IGNOU की तरफ से नोटिस भी जारी किया गया था, जैसा कि मैंने आपको अपनी वीडियो में बताया था कि असाइनमेंट सबमिशन जो है और प्रोजेक्ट सबमिशन है दिसंबर 2021 एग्ज़ाम का, उसके लिए लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है 5 फरवरी 2022 तक। तो एक बार फिर से आपके लिए असाइनमेंट सबमिशन, प्रोजेक्ट सबमिशन की डेट को एक्सटेंड कर दिया गया और आप असाइनमेंट और प्रोजेक्ट को सबमिट कर सकते हैं। तो इसके ऊपर कि एग्ज़ाम क्या दोबारा रीशेड्यूल हो सकते हैं या फिर नहीं, अगर दोबारा एग्ज़ाम होते हैं तो आपके मार्च के शुरुआत से एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जा सकते हैं। जैसे कि अब आप जानते हैं कि 26 जनवरी ये हो चुका है, अभी भी कम से कम 4 से 5 दिन या एक हफ्ते से 2 हफ्ते का टाइम IGNOU लेगा और उसमें जो कंडीशंस है उसको एसेस करेगा और उसके बाद एग्ज़ाम मुझे लगता है कि कुछ दिनों का टाइम तो IGNOU आप सभी को देगा ही। जैसा कि जो नोटिस था पोस्टपोन का, उसमें बताया गया था कि 15 डेज़ का टाइम कम से कम आपको दिया जाएगा अगला जो भी एग्ज़ाम का SCHEDULE होगा। यानी कि अगर एग्ज़ाम IGNOU को 15 फरवरी 2022 को करवाना है तो उसका मतलब ये है कि उसको 31 जनवरी 2022 तक ही उसको ये बात बतानी होगी आप सभी को, ताकि आपको 15 दिन का एग्ज़ाम की तैयारियों का समय मिल पाए। लेकिन इस तरीके से 31 जनवरी में आप 3 या 4 दिनों का ही वक्त बाकी है, तो ऐसा करना पॉसिबल नहीं है। तो बहुत संभव यही है कि आपके मार्च अप्रैल में एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जा सकते हैं अगर एग्ज़ाम होते हैं तो। तो मार्च अप्रैल एक काफ़ी मुझे लगता है कि एक ठीक समय होगा जब आपके जो एग्ज़ाम है ये वो कंडक्ट करवाए जा सकते हैं। उसके बाद प्रमोशन के ऊपर बात करें तो आपके जो जून 2021 में एग्ज़ाम थे उसमें फर्स्ट ईयर के students को तो प्रमोशन मिला था, लेकिन सेकंड ईयर के स्टूडेंट को प्रमोशन नहीं मिला था। तो इस बार ऐसा हो सकता है कि जो सेकंड ईयर के स्टूडेंट हैं उनको प्रमोट कर दिया जाए और फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के दोनों स्टूडेंट को, दोनों सेशन के स्टूडेंट को प्रमोट कर दिया जाए। फाइनल ईयर के स्टूडेंट पहले ही जून 2021 में अपना एग्ज़ाम दे चुके हैं। तो चांसेस ये हैं कि जो सेकंड ईयर के स्टूडेंट है वो सेकंड ईयर के स्टूडेंट जिनको जून 2021 में एग्ज़ाम देना था लेकिन वो नहीं दे पाए थे, उनको एग्ज़ाम देने नहीं दिया गया था। फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट थे उन्होंने एग्ज़ाम दे दिया था और फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट को प्रमोट कर दिया गया था। तो सेकंड ईयर के स्टूडेंट ही थे जो जून 2021 सेशन के थे और बच गए थे। तो ऐसा पॉसिबल है कि उसको हो सकता है उनको एग्ज़ाम देने से बचा दिया जाए, उनको प्रमोट कर दिया जाए, क्योंकि उनको कुछ महीने बाद अपने फाइनल ईयर के एग्ज़ाम भी देने हैं जून 2022 में। क्योंकि जो सेकंड ईयर के स्टूडेंट हैं उनको जून 2022 का जो एग्ज़ाम होगा उनका वो फाइनल ईयर का एग्ज़ाम होगा और वो तो उनको कंपलसरी देना ही देना है। तो प्रमोशन के चांसेस है सेकंड ईयर के स्टूडेंट के लिए। बाकी जितने भी स्टूडेंट हैं उनके मार्च अप्रैल में एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतने वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।